Hi everyone, welcome to digital GK classes. BPSC Bihar शिक्षक भर्ती 2.0 से रिलेटेड अपडेट आया है। आप सभी का Admit Card, आपका जो एग्ज़ाम है वो कितने एग्ज़ाम सेंटर कितने ज़िलों में जो है बनाया जाएगा, क्योंकि आप जानते हो अड़तीस जिला है बट पूरे ज़िले में सेंटर नहीं बनाया जाएगा। एंड जो सेकंड वेटिंग लिस्ट है जिसका इंतजार सभी को था, क्योंकि चालीस हज़ार कल ही आपने देखा था, बहुत सारे टीचर्स जो हैं जो ज्वाइन नहीं किए उनके पदों को ये लोग जोड़ ही नहीं रहे हैं। मतलब जो डाउट था ना स्टार्टिंग में कि बीपीएससी टीआरई में कोई नया पद नहीं आएगा, इसी पद में से जोड़ के ये लोग बीपीएससी टीआरई 3.0 भी निकाल देंगे, उसकी सच्चाई भी मैं आपको दिखाने वाली हूँ। वेटिंग लिस्ट एक कहा जाए तो नाम मात्र का आने वाला है और बीपीएससी सेवन्थ फेज में जो है सेकंड लिस्ट जारी तो होने वाली है बहुत जल्द, बट जिसकी आप लोग उम्मीद कर रहे हो ना कि चालीस हज़ार पचास हज़ार नहीं, देखो अट्ठाईस हज़ार ऐसे नियोजित शिक्षक हैं जिसमें से बहुत सारे टीचर्स ज्वाइन नहीं किए हैं। बहुत सारे लोगों का पीआरटी के साथ साथ आपको पता है पीजीटी या फिर कहीं दूसरे एग्जाम में भी हो गया था, वो लोग भी ज्वाइन नहीं किए हैं। और अभी एनआईओ डीएलएड का भी मामला चल ही रहा है, बट वेटिंग लिस्ट बहुत कम आने वाली है। सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ से आपको अपडेट मिलता रहेगा। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको सप्लीमेंट्री रिजल्ट ही दिखाना चाहूँगी। कैटेगरी वाइज तो आएगा नो डाउट कि एक से अधिक श्रेणी में शिक्षकों के चयनित होने से खाली रह गए हैं पद। जैसा कि मैंने आपको बताया, इन लोगों ने क्या किया है ना, जिसका सिलेक्शन एक से ज़्यादा में हुआ था वही ये लोग सप्लीमेंट्री रिजल्ट निकाल रहे हैं। जो लोग ज्वाइन नहीं किए हैं, जो फर्जी तरीके से पकड़े गए थे, जो नियोजित शिक्षकों का अट्ठाईस हज़ार सीट था, इस पर ये लोग निकालने वाले नहीं हैं। जिसका सिलेक्शन ज़्यादा सीट पे हुआ है सिर्फ इसी को। एंड शिक्षा विभाग ने पद भेजा भी नहीं है अभी तक बीपीएससी को। बीपीएससी भी काफ़ी समय से वेट कर रही थी, बट बीपीएससी के पास केवल इतना ही जो है बहुत पहले से पद जो है ना कि आ, किसी का सिलेक्शन ज़्यादा में हो गया है उन्हीं का है। शिक्षा विभाग ने कोई निर्देश दिया नहीं है, ना ही वो भेज रही है। तो आप समझ सकते हो शिक्षक भर्ती 4700 पदों के लिए आएगा सप्लीमेंट्री रिजल्ट, तो आप समझ सकते हो इसमें कितने लोगों का होने वाला है। तो यहाँ पर पूरी चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ। शिक्षा विभाग ने बीपीएससी को भेजा है ब्यूरो। आठ लाख शामिल हुए थे पहले चरण की परीक्षा में और हर विषय के रिक्त पदों के क्रम में मेधा सूची में ऊपर रहने वाले 4700 अभ्यर्थियों को शिक्षक बनने का मौका मिलने वाला है। तो हर विषय में होगा और जिसका भी जो है, जो ऑब्वियस ही बात है कि मान लो जितने भी बच्चे होंगे उसमें सबसे ज़्यादा जिसका नंबर होगा उसी हिसाब से ये लोग लेने वाले हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि बीपीएससी द्वारा ली गई पहले चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में 4700 पदों पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी किए जाएंगे। तो आप समझ लीजिए केवल 4700, बाकी के जो सीट हैं ये लोग टीआरई 3.0 में निकालने वाले हैं। के के पाठक ने जो पचास हज़ार के नाम लिया था ना, हमें लग रहा था कि यार ये नई सीट होगी, बट नहीं, इसी में से जो बहुत सीटें हैं, आप सोचिए एक लाख बीस हज़ार में से केवल नाइन्टी टू थाउजेंड ही लोगों का चयन हुआ है। इवन ये भी डेटा भी पूरी तरीके से सही नहीं है। उसके बाद से यहाँ पर देखिए शिक्षा विभाग ने चार हज़ार सात सौ पदों का ब्यौरा बीपीएससी को दे दिया है।
इसको लेकर आयोग और विभागीय पदाधिकारियों की गुरुवार को एक बैठक भी हुई है, ठीक है। तो इन लोगों की मीटिंग हुई है। उम्मीद की जा रही है कि आयोग जल्द ही पूरक रिजल्ट जारी मतलब प्रकाशित कर देगा। आयोग तो चाहता है कि हम इसका पेपर कराने से पहले ही, बीपीएससी के चेयरमैन खुद चाहते हैं कि जो सेकंड आपका पेपर होने वाला है ना, उससे पहले ही ये लोग रिजल्ट देना चाहते हैं। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार 4700 पद वैसे अभ्यर्थियों से खाली हुए हैं जो एक से अधिक स्तर की परीक्षा में उत्तीर्ण हुए हैं। सत्ताईस, इसकी सच्चाई जान लीजिए, जो आपका वेटिंग लिस्ट आने वाला है वो खाली पदों का नहीं आएगा, जिसका सिलेक्शन एक से ज़्यादा जगह पे हुआ है वही वाली आने वाली है। यानी कि प्राथमिक, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक तीनों स्तर की परीक्षा में सफल घोषित हुए हैं और तीनों में आएगा। और या इनमें किसी, या जो लोग दो में सफल हुए हैं, जो भी अभ्यर्थी दो या तीनों स्तर की परीक्षा में सफल हुए हैं, उन्होंने योगदान नियमानुसार किसी एक ही जगह पर किया है। ऐसे में अन्य पद जो है वो खाली होंगे। तो यही वजह है कि करीब 4700 पद ऐसे अभ्यर्थियों के कारण खाली रह गए हैं जिनका सिलेक्शन तीनों स्तर में हुआ है। मालूम है कि आयोग द्वारा पहले चरण में एक लाख सत्तर हजार चार सौ तिरसठ पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। मैंने तो एक लाख बीस हजार अभी कमी बताया। सोचिए इसमें से अगर बानवे हज़ार लोगों ने ही पूरा अभी तक उनका प्रोसेस कंप्लीट हुआ है, क्योंकि कल लास्ट डेट थी फ्रेश कैंडिडेट का योगदान देने का, और कल भी बहुत सारे स्टूडेंट्स ने नहीं किया है। आपको पता होगा तीस नवंबर लास्ट डेट थी एंड सात दिसंबर जो है नियोजित शिक्षकों की लास्ट डेट है। तो क्या आपको लगता है कि केवल चार हज़ार सात सौ ही है? सिंपल सी बात है, ये केवल तीन स्तर में जिसका सिलेक्शन हुआ है वही वेटिंग लिस्ट निकालेंगे। और परीक्षा में करीब आठ लाख अभ्यर्थी शामिल हुए थे। परीक्षा के बाद एक लाख बीस हज़ार तीन सौ छत्तीस शिक्षक अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया था। मतलब जो सत्तर हज़ार, एक लाख सत्तर हज़ार में से केवल एक, एक लाख बीस हज़ार बच्चे जो है सेलेक्ट हुए थे। पूरक रिजल्ट में वैसे अभ्यर्थी सफल होंगे जो मेधा सूची में ऊपर होंगे। तो हर विषय के रिक्त पदों के क्रम में मेधा सूची में ऊपर रहने वाले चार हज़ार सात सौ अभ्यर्थियों को पूरक रिजल्ट प्रकाशित होने के बावजूद के बाद मौजूदा चरण की नियुक्ति में शिक्षक बनने का मौका मिल सकेगा। और यहाँ पर सच्चाई आई है, देखिए जो पचास हज़ार है वो बीपीएससी सेवन्थ फेज से ही बाकी रही वैकेंसीज को जोड़ा जाएगा। ये कहने के लिए हो जाएगा कि हमने टीआरई थ्री पॉइंट ओ भी दिया है। अन्य खाली पदों को तृतीय चरण की नियुक्ति में ये लोग शामिल करेंगे और इसीलिए अब ये चार हज़ार सात सौ पे निकालने जा रहे हैं, कभी भी आपको देखने को मिल जाएगा सात से पहले। और इन्होंने बोला है कि देखो पहले चरण की नियुक्ति में जिन विषयों के शिक्षक अभ्यर्थी कम मिले थे उन पदों ने पदों को आयोग ने दूसरे चरण में शामिल किया है। ऐसे पद करीब चालीस हजार हैं। वहीं सफल अभ्यर्थियों में अट्ठाईस हजार ऐसे हैं जो नियोजित हैं। ऐसे शिक्षक जब नई जगह पर योगदान देंगे तो उनके पुराने पद भी रिक्त हो जाएंगे। इन पदों की जानकारी विभाग बाद में जिलों से लेगा, अभी नहीं लेगा। इसके बाद इन पदों को तृतीय चरण की नियुक्ति, मतलब ये लोग उसको थर्ड फेज जो आएगा ना उसमें ये लोग जोड़ेंगे, ठीक है। दस हजार से ऐसे, दस हजार से अधिक वैसे सफल अभ्यर्थी भी हैं जिन्होंने औपबंधिक नियुक्ति पत्र ही नहीं प्राप्त किया है। सोचिए दस हजार ऐसे हैं जिन लोगों ने औपबंधिक नियुक्ति पत्र नहीं लिया है, तो ये अपने आप में हो जाएगा ना पचास हजार के आसपास। इन पदों को भी, ये जो दस हजार है ना, इसको भी ये लोग तृतीय में जोड़ेंगे। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है तृतीय चरण में शामिल किया जाएगा। वर्तमान में चयनित शिक्षकों का योगदान कार्य सात दिसंबर तक चलेगा। उसके बाद ही स्पष्ट होगा कि एक लाख बीस हजार में से कितने ने योगदान दिया है।
तो ये लोग पूरी तैयारी कर रहे हैं कि हम लोग इसी वैकेंसीज में से तृतीय वाला भी निकाल देंगे। बाकी जो आप लोगों का एग्जाम होने वाला है उसके बारे में जो जानकारी आई है कि 28 जिलों में ही बनाया जाएगा आपका एग्जाम सेंटर, और दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में 38 में से केवल 28 जिलों में ही होगा, 10 जिलों में इनका सेंटर नहीं होगा। तो 10 जिलों में इनका सेंटर नहीं होगा, जिनमें गया है, अरवल है, शिवहर है, शेखपुरा है, भभुआ है, किशनगंज, अररिया, मधेपुरा, सुपौल शामिल है। 7 दिसंबर से लेकर आपका 16 दिसंबर तक चलने वाली परीक्षा में अलग अलग दिन परीक्षा केंद्रों की संख्या अलग अलग होगी, ठीक है। और ये तो है ही कि 16 दिसंबर तक जो चलेगा उसमें अलग अलग दिन जो है परीक्षा केंद्र की संख्या भी अलग होगी। मध्य विद्यालय के शिक्षक अभ्यर्थियों की संख्या सर्वाधिक है और इसके कारण अन्य सभी शिक्षक श्रेणियों की परीक्षा जहां केवल एक दिन में ली जाएगी, वहां मध्य विद्यालय कक्षा 6 से 8 के शिक्षकों की नियुक्ति के लिए 2 दिन परीक्षा होगी। इसके दौरान परीक्षा केंद्रों की संख्या भी सर्वाधिक होगी और पहले दिन 9 दिसंबर को परीक्षा केंद्रों की संख्या सबसे अधिक होगी। इस दिन गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान विषय की परीक्षा प्रदेश के 28 जिलों के छह सौ बासठ केंद्रों पर होगी। और 10 दिसंबर को आपका अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत और उर्दू का होगा विषय की परीक्षा पाँच सौ बावन केंद्रों पे होगी। 7 दिसंबर को संख्या सबसे कम होगी और केवल पटना में ही केंद्र बनेगा। एडमिट कार्ड से रिलेटेड आपका ई एडमिट कार्ड आने वाला है, जिस पे आपको अपना रोल नंबर वगैरह लिखना है और आज जो है आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, ठीक है। शिक्षक अभ्यर्थी जो है शनिवार से ई एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे, क्योंकि रात में आएगा, तो जो लोग सो चुके रहेंगे वो तो कल ही करेंगे डाउनलोड। तो जैसा पिछली बार हुआ था ना, रात में आया था, वैसे ही है। बाकी सबसे ज़्यादा जो एक चीज़ है कि जिसका वेट कर रहे थे लोग, वेटिंग लिस्ट का, उनको सबसे बड़ा झटका मिल गया है कि केवल 4700 ही आएंगे सप्लीमेंट्री रिजल्ट। कहाँ 40,000 के सपने देख रहे थे और इतनी ज़्यादा वैकेंसीज खाली है, क्योंकि बहुत दस हज़ार तो ऐसे ही हैं सिंपल से जो लोग औपबंधिक पत्र लिए ही नहीं हैं। कुछ जो फेक अभ्यर्थी थे, कुछ लोगों ने जो है आ, आपने देखा होगा जो नियोजित शिक्षक है उसमें से भी कुछ लोग जो है ज्वाइन नहीं करने वाले हैं। बाकी बहुत सारी ऐसी सीट हैं पचास हज़ार के आसपास जिसको ये लोग निकालेंगे T R E three point O में। बाकी अगर आपको वेट है तो चार हज़ार सात सौ पे आ जाएगा। अब आप समझ सकते हो इसमें कितने लोगों का सिलेक्शन होगा जो ऊपर से मेधा सूची में होंगे। बीपीएससी ने बोला भी है कि सात दिसंबर से होने वाले दूसरे चरण के अध्यापक नियुक्ति परीक्षा से पहले ही इनका परिणाम जारी करने का लक्ष्य रखा है। आपको इसी वीक जो है, अब तो इसमें है ही नहीं, आज फ्राइडे हो गया, तो आपको मंडे तक पूरा देखने को मिल जाएगा सप्लीमेंट्री रिजल्ट। गुरुवार को बीपीएससी और शिक्षा विभाग के अधिकारियों के बीच बैठक हुई है और उसी में जानकारी सामने आई है कि 4700 ऐसे अभ्यर्थियों की सूची विभाग ने भेजा है जो दो या दो से अधिक पदों पर सफल हैं। उनके द्वारा जो है स्वेच्छा से एक पद ग्रहण करने के बाद रिक्त पद बच गया है 4700 और इसी पे जो है आप सभी का वेटिंग लिस्ट आने वाला है। तो कक्षा एक से पाँच, नौ से दस में अधिक सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी। यहाँ पर नीचे देखिए, सबसे नीचे लिखा हुआ है कि सूत्र बताते हैं कि एक से पाँच और नौ से दस में अधिक सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी होगा। तो यही बात हो गई। बाकी आप लोग वेट करिए, सारे पद ये लोग T R E three point O में जोड़ देंगे। वेटिंग लिस्ट आपका चार हज़ार सात सौ ही आएगा। एग्जाम सेंटर के बारे में मैंने आपको बता दी है। बाकी कोई भी दिक्कत होगी तो प्लीज़ मुझे बताइएगा, जो भी अपडेट आएगा मैं आपको बता दूंगी। सप्लीमेंट्री रिजल्ट बहुत जल्द आने वाला है, नेक्स्ट वीक में आप सभी को देखने को मिल जाएगा, क्योंकि शिक्षा विभाग ने निर्देश दे दिया है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.